जय हिंद, जय भारत। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे Arty Centre Nasik का फुल चार्ट पीडीएफ फाइल आ चुकी है। आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ फाइल को वो भी आपको बताऊंगा। साथ में यहाँ पे बहुत बड़ी चेंजमेंट हुई है डेट ऑफ बर्थ को लेके, एज कट ऑफ क्या रहेगी और आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा या नहीं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं Corona Report आपको कितने घंटे की लेके जानी पड़ेगी। और सबसे बड़ी बात है कि सोल्जर ट्रेडमैन की यहाँ पे वैकेंसी के बारे में भी बता दिया गया है भाई, ठीक है। तो पूरी वीडियो देखना शुरू से लेके एंड तक, और आपको चार्ट के बारे में भी पता चलेगा कि आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, वो वीडियो के एंड में ही पता चलेगा भाई, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लें, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे फुल चार्ट मेरे पास आ चुका है। और अगर आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे सेंटर की तरफ से चार मार्च दो हज़ार इक्कीस को ये सेंटर की तरफ से निकाला गया है जो ये चार्ट है भाई, ठीक है। और ऊपर भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, यहाँ पे लिखा है हेडक्वार्टर आर्टिलरी सेंटर भाई, ठीक है। अब बात कर लें, नीचे चलते हैं तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलते हुए आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। इनरोलमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है, enrolment unit headquarter Kota artillery centre Nashik road camp during the month of March दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है venue of conduct Arty centre Hyderabad. तो यहाँ पे पहले ही बड़े अक्षरों में बता दिया कि जो आपकी भर्ती का वेन्यू है, मतलब भर्ती का लोकेशन है जहाँ पे आपकी भर्ती होगी वो Arty Centre हैदराबाद में होगी भाई, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बता दिया। अब बात कर लें यहाँ पे अगर आप ट्रेड में ट्रेड की बात करें तो सोल्जर जीडी और टेक की यहाँ पे भर्ती होगी, साथ में सोल्जर ट्रेडमैन की भी होगी। और आपको बता दूं कि सोल्जर ट्रेडमैन म्यूजिशियन की भी भर्ती होगी यहाँ पे, और यहाँ पे स्पोर्ट्समैन की होगी। सोल्जर जीडी और ट्रैक दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। स्पोर्ट्समैन जो कैंडिडेट्स हैं वो जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है tech evaluation of outstanding sportsman. तो यहाँ पे इसमें जीडी और टेक के लिए भी स्पोर्ट्समैन अप्लाई कर सकते हैं भाई, ठीक है। अब बात कर लें यहाँ पे, जैसे कि अगर आप यहाँ पे पढ़ते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट लेके आनी पड़ेगी। कोविड नाइन्टीन जो नेगेटिव सर्टिफिकेट है वो आपको आई सी एम आर के थ्रू बनवाना होगा, जो कि बहत्तर घंटे की कोरोना रिपोर्ट आपकी होनी चाहिए भाई, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे। नेक्स्ट यहाँ पे अगर आप बात कर लें तो चौथे पॉइंट में यहाँ पे लिखा हुआ है वेन्यू ऑफ रैली, तो लोकेशन क्या है आपकी Arty Centre हैदराबाद भाई, ठीक है। अब बात कर लें यहाँ पे नीचे, तो ये मैंने आपको बता ही दिया इसके बारे में। जैसे कि आप देख सकते हो कि अट्ठाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस से आपकी भर्ती होगी स्पोर्ट्समैन, आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन की, जीडी और टेक की भाई, ठीक है। और तीस मार्च से रिलेशन वालों की स्टार्ट होगी स्टेट वाइज। तो आप यहाँ पे पढ़ लेना, अगर आपको ये पूरी जानकारी चाहिए तो अलग से मैंने वीडियो भी बनाई हुई है इसके ऊपर भाई, ठीक है। सत्ताईस जून दो हज़ार इक्कीस को इस सेंटर पे, मतलब Arty Centre Nasik कैंप में भाई आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा भाई, ठीक है। अब बात कर ले एज का टॉप को लेके, तो भाई आप यहाँ पे जैसे कि देख सकते हो एज का टॉप यहाँ पे रखी गई है soldier GD and soldier S H G D की। जो अपर एज लिमिट है वो एक अक्टूबर, जैसे कि आप देख सकते हो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अक्टूबर वो एक अक्टूबर दो हज़ार दो रखी गई है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो चेंज यहाँ पे किया गया है एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर एक अक्टूबर 2002 यहाँ पे रखी गई है। पहले 1 अप्रैल 2003 रखी जाती थी भाई, ठीक है। तो यहाँ पे ये चेंज किया गया है। और टेक्निकल के लिए अगर आप देखते हो तो यहाँ पे लिखा हुआ है टेक्निकल और ट्रेडमैन के लिए 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 1 अक्टूबर 2002 यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। तो आप यहाँ पे पता चल गया आपको एज कट ऑफ के बारे में, यहाँ पे कुछ प्रायोरिटी के बारे में बोला गया है, तो ये हमारे कुछ काम की नहीं है अभी। अब बात कर ले वैकेंसी की, तो वैकेंसी सोल्जर ट्रेडमैन में क्या रखी गई है वो हम आपको बता देते हैं। तो जैसे कि आप बात कर लें यहाँ पे, अगर आप देखते हो यहाँ पे वैकेंसी के बारे में बताया हुआ है, तो सबसे पहले आप पढ़ लीजिए यहाँ पे वैकेंसी पोजीशन ऑफ ट्रेडमैन। तो ठीक है, ट्रेड की अगर आप बात करें तो वॉशरमैन में यहाँ पे 21 वैकेंसी हैं, आर्टिस्ट एंड वुड वुड में आपकी 4 है, और स्पोर्ट्स स्टाफ में आपकी 7 हैं, और पेंटर और डेकोरेटर में आपकी 2 हैं, ड्रेसर में आपकी 17 है, हाउसकीपर में आपकी 21 हैं, सेफ में आपकी 50 है। सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है वो सेफ में है 50, तो आप इसमें ही अप्लाई करना। मेस कीपर में आपकी 10 है, म्यूजिशियन ओपन कैटेगरी में आपकी 7 है, और स्टीवर्ड में आपकी 4 हैं भाई, ठीक है। तो अगर आप नीचे पढ़ सकते हो तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि a person a pre aptitude test will be conduct at Arty Centre Hyderabad. जो म्यूजिशियन कैंडिडेट्स हैं उनका जो एप्टीट्यूड टेस्ट होगा वो 28 मार्च 2021 को होगा, ठीक है, ओपन कैटेगरी, और ये होगा आपके Arty Centre हैदराबाद में। तो ये फुल चार्ट में बस यही इन्फॉर्मेशन है, इससे अलग आपको कुछ नहीं मिलेगा, और यही चीज़ जो है इम्पोर्टेंट है जो कि आपको मैंने बता दिया। अब बात करें रजिस्ट्रेशन की, तो भाई आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, आपको डायरेक्ट जाना है सेंटर में भाई, ठीक है। ये भी मैंने आपको बता दिया। पीडीएफ फाइल की बात कर लें तो आपको ये कहाँ से मिलेगी, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से आप उसको फॉलो करना, और फॉलो करने के बाद आप मेरे टेलीग्राम में आ जाओगे, वहाँ से आप इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो भाई वीडियो को Like Share कर देना, चैनल को Subscribe कर देना। जय हिंद, जय भारत।